क्या इस शक्स ने नमाज तोड़कर बहुत बड़ा गुनाह कर दिया? तो सोशल मीडिया पर ये वीडियो बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है. इस वीडियो में देख सकते हैं कि एक बंदर मस्जित के अंदर नमाजी के सामने आकर बैठ जाता है और ये नमाजी बहुत देर इंतजार करता है कि बंदर जैसे ही मेरे सामने से हटे, मैं रुकू, मैं जाओ और सजदा करू, मगर बंदर उस नमाजी के सामने से हटा नहीं जिसकी वजह से ये नमाजी नमाज तोड़कर भाग जाता है, तो क्या इस शक्स ने नमाज तोड़ कर बहुत बड़ा गुनाह कर दिया तो ऐसा कुछ नहीं है बलकि शरीयत ही खुद इजाज़त देती है अगर आपके सामने कोई जानलेवा जानवर आ जाए या कोई ऐसा जानवर आ जाए जिससे आपको लगे की ये मुझे नुकसान पहुचा देगा तो आप बिलकुल उस वक्त अपनी नमाज तोड़ सकते हैं आपको कोई गुनाह नहीं मिलेगा मगर अफसोस है उन लोगों पर जिन लोगों ने इस पूरे मंजर को अपने कैमरे में कैद किया मगर उन्हें ये तोफियत नहीं हुई के नमाजी के आगे से बंदर को भगा देटा कि ये नमाजी अपनी नमाज सुकून से पूरी कर ले अल्ला हम सब को नमाज पढ़ने की तौफिक दे